नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर। राजधानी लखनऊ के विकास प्राधिकरण दफ्तर में नागरिक सुविधा दिवस का आयोजन किया गया। इस आयोजन में लखनऊ की मंडलायुक्त रोशन जैकब और जिलाधिकारी सूर्यपाल गंगवार के साथ विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष इंद्रमणि त्रिपाठी तथा नगर आयुक्त इंद्रजीत सिंह समेत कई आला अधिकारी मौजूद रहे। बता दें, इस मौके पर कई फरियादी अपनी फरियाद लेकर लखनऊ विकास प्राधिकरण पहुंचे, जहां पर बैठे उच्च अधिकारियों ने सभी फरियादियों की समस्याओं को सुना और उसका निस्तारण करने का आदेश दिया।
हम लोग अपना जानकीपुरम से आए। हम लोगों की समस्या यही थी कि वहाँ से जो लाशें जलाई जाती हैं, मुर्दे गाड़े जाते हैं, वहाँ पे हम लोग की जो भी समस्या है हम लोग यहाँ लाए, हमने अपनी समस्या इनके आगे रखी तो इन्होंने हम लोग को आश्वासन दिया आश्वासन दिया उस पर भी कहा इन्होंने कि हमने जगह चिन्हित कर दी है, लेकिन अभी उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। मतलब कहा जा रहा, आश्वासन दिया जा रहा है, मगर उस पर कोई कार्रवाई अभी हम लोग इसमें नहीं हुआ जा रहा।
कितने साल से ये समस्या आपके यहाँ बनी हुई है?
अरे हम लोग की समस्या कम से कम पंद्रह बीस साल से हो गई है।
कितने जो पार्क है उस पार्क में कितनी लाशें जलाई जाती हैं लगातार?
अब उसकी गिनती हम आपको क्या बताएं, इतनी आती है, हम आपको कितनी गिनतियां बताएं बताइए।
तो अभी तो आदेश हो गया था कि जगह चिन्हित कर लिया गया है।
नहीं, आदेश तो उन्होंने किया था, इन्होंने कागज पे हमको लिख के भी ये चीज़ दी है।
उन्होंने हमें मकान दिलाया था, अब वो रजिस्ट्री कराने से मना कर रहे हैं, कह रहे हैं एक लाख रुपए दो नहीं तो रजिस्ट्री नहीं कराएंगे।
कहाँ मकान है आपका?
चार बटे छः सौ तिरपन सेक्टर है, जानकीपुरम लखनऊ।
किससे मकान लिया था?
अंजुम दानिश।
एल डी ए से क्या मैटर है वहाँ?
हाँ, बाबू बाबू है, पहले एक लाख रुपए ले चुके हैं अभी तक।
एल डी ए के बाबू हैं।
हाँ, एक लाख रुपए ले चुके हैं और अब रिटायर भी हो गए हैं और कह रहे हैं एक लाख अगर और नहीं दोगे तो रजिस्ट्री नहीं कराएंगे, जाओ करवा लो, देखते हैं कैसे हो जाएगी रजिस्ट्री।
किसके किसके नाम से है अलॉटमेंट?
मेरे पिताजी के नाम से, रजनीश कुमार चौबे। मतलब ये मकान इस समय शबनम अश्करी नाम के है।
आपसे पैसा किस एवज में लिया गया था?
पैसा क्या
पैसा बाबू किस लिए लिया था आपसे?
कि रजिस्ट्री करा देंगे, लाओ हमको पैसा दो, हम उनको लेके आएंगे।
किराएदारी समस्या थी सर, और मैं कैंप में आई आज कि डी एम साहब ने कहा कि आप वारिसान के लिए आप भर दीजिएगा।
कहाँ का किराएदारी का मामला है, किस जगह?
हजरतगंज मकबरे की किराएदारी मैटर किराएदारी का है सर।
तो क्या मैटर है पूरा वहाँ पर?
उत्तराधिकारी प्रमाण पत्र बनवा के लाना है जो उन्होंने मांगा है, तो तहसील रिपोर्ट तो बन के आ गई।
हाँ,
उत्तराधिकारी प्रमाण पत्र के लिए मैं तो बचपन से यहाँ से, मैं छः साल से आ रही हूँ लगातार, उससे पहले भी आती थी।
कितने साल से आप यहाँ पे आ रहे हैं लगभग? छः साल से। तो अभी जो मेन समस्या आ रहा है, क्या वहाँ पर किसी का कब्जा है? आपके जो आपकी संपत्ति है वहाँ किसी का कब्जा है अभी इस समय?
मैंने सील करवा दिया, छोटा हिस्सा कब्जा कर दिया गया जीशान सिद्दीकी करके, तो मैं कब्जा कर रखा है उन्होंने, सील हो गया।
रजिस्ट्री पत्रावली गुल हो गई मेरी।
कितनी देर से खड़े हैं यहाँ पे
हमसे एक घंटा हो गया।
आप?
एक घंटे से खड़े हैं हम लोगों का आवंटी है और अभी तक हम लोगों के यहाँ मूलभूत सुविधाएं भी नहीं है दीपशिखा अपार्टमेंट में, इसी के लिए हम लोग यहाँ पे आ रहे हैं।
क्या समस्या लेके आए अंकल?
हम भी दीप शिखा अपार्टमेंट से आए हैं मूलभूत सुविधाओं को लेकर के।
कितनी देर से लाइन में लगे हैं?
हम लोग को एक घंटा हो गया।
एक घंटे से।
लखनऊ विकास प्राधिकरण में प्रत्येक माह के आखिरी मंगलवार को नागरिक सुविधा दिवस का आयोजन किया जाता है। आज भी आयोजन किया जा रहा है। लखनऊ विकास प्राधिकरण के इस प्रांगण में यहाँ पर लखनऊ के मंडलायुक्त और लखनऊ जिलाधिकारी, नगर आयुक्त समेत कई अधिकारी यहाँ पर बैठे हुए हैं। मार्ग प्रकाश के और ट्रैफिक से लेकर के और लेसा से लेकर के सभी अधिकारी यहाँ पर लगातार जनता की समस्याएं सुन रहे हैं। अब देखना यह होगा कि यहाँ पर जनता की कितनी समस्याएं सुनी जाती हैं, कितनी समस्याएं यहाँ पर आती हैं और कितनी समस्याओं का निस्तारण किया जाता है।
खबर बांदा से है, जहां उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री Brajesh Pathak बांदा पहुंचकर महिला पोषण व बालिका अन्नप्राशन कार्यक्रम में शामिल हुए और साथ ही जिला अस्पताल में तीन सौ बेड के मंडलीय अस्पताल व मशीनों का उद्घाटन कर नवजात बच्चियों के लिए झूला दिया। वहीं इस दौरान डिप्टी सी एम Brajesh Pathak ने माफियाओं पर कहा कि कोई भी अपराधी हो, हम किसी को माफ नहीं करेंगे, अपराधी पर कार्रवाई कर उसे सजा दी जाएगी।
नंबर एक पर रहे, इसलिए आज हम बांदा जनपद में प्रवास कर रहे हैं और हमारा ये कृत संकल्प मन है, इच्छा है कि बांदा जनपद को सर्वश्रेष्ठ जनपद के रूप में हम डेवलप करें। यह जितनी भी केंद्र प्रदेश सरकार की योजनाएं हैं वो शत प्रतिशत लागू हों और भी जो आवश्यकता है बांदा जनपद को विकास में धन की कोई कमी आड़े नहीं आने दी जाएगी।
आठ महीने दो दिन की लगातार साइकिल यात्रा करके कुशीनगर पहुंचे बंगाल के साइकिल यात्री पुष्पेंद्र बोसरा का रोटरी क्लब कुशीनगर के सदस्यों द्वारा जोरदार स्वागत किया गया। साइकिल यात्रा बोसरा ने रोटरी के सदस्यों के साथ अपने यात्रा की रोचक घटनाएं साझा की। उन्होंने बताया कि वो सत्ताईस जुलाई दो हज़ार बाईस से गो ग्रीन के नारे के साथ पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी से निकलकर अब तक सोलह हजार किलोमीटर की यात्रा कर चुके हैं, जिसमें बिहार, झारखंड, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली व उत्तर प्रदेश की यात्रा शामिल है।
मेरा नाम है पुष्पेंदु बसुराय। मैं निकला हूँ वेस्ट बंगाल से, साइकिल लेके मेरा जर्नी है, गो ग्रीन के लिए मेरा जर्नी है। और मैं निकला था सत्ताईस जुलाई को और आज है अट्ठाईस मार्च, आज है अट्ठाईस मार्च। मेरा आठ महीना पूरा हो चुका है और इसमें मैं पूरा कर चुका हूँ अठारह स्टेट और अभी तक पंद्रह से पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार किलोमीटर जर्नी कंप्लीट कर चुका हूँ और अभी मैं जा रहा हूँ वापस। और बीच में मिला था भैया लोगों के साथ, मिलकर भी अच्छा लगा, बहुत मान सम्मान किया।
खबर प्रयागराज से है, जहां उमेश पाल की मां और पत्नी ने बयान दिया और उमेश पाल की मां ने कहा कि मेरा बेटा शेर की तरह लड़ाई लड़ता चला आया, लेकिन जब लगा कि वो नहीं बच पाएगा तब उसने सत्रह अठारह साल बाद मेरे बेटे की हत्या कराई। और साथ ही कहा कि कोर्ट मेरे बेटे की हत्या पर अतीक अहमद को फांसी की सजा सुनाई, तब तक अतीक उसके भाई बेटे को खत्म नहीं किया जाएगा, तब तक ये आतंक चलता रहेगा। मैं न्यायपालिका के फैसले का सम्मान करती हूं और मैं मुख्यमंत्री जी से चाहूंगी कि अतीक अहमद को खत्म किया जाए, जिससे उसके आतंक पर भी अंकुश लगे।
मेरे पिता समान है, मैं अकेले हूँ, मेरे साथ कोई लड़ने वाला नहीं है। मैं उन्हीं से याचना करूंगी कि उस आदमी को, उसके पूरे परिवार को, चाहे अतीक हो, चाहे अशरफ हो, चाहे उसका लड़का हो, चाहे कोई भी हो, जब तक उनको खत्म नहीं किया जाएगा तब तक ये आतंक चलता रहेगा।
एक सवाल हो रहा है, ये किडनैपिंग वाला मामला था और इसमें जो अतीक का भाई,
मेरे वकील आकर के इस चीज का जजमेंट बताएंगे कि क्या उस अशरफ के साथ क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ है, ये मुझे जानकारी नहीं है। ठीक,
आगे वाली कोर्ट में भी अपील करने की बात सामने आएगी?
हाँ बिल्कुल आएगी।
तो हाईकोर्ट
जी बिल्कुल, मैं
इधर से भी पूछ लो कोई सवाल।
क्योंकि
अपने आदमी का जो इन्होंने हत्या कराया है, मैं इसके आगे भी इस केस
रिपब्लिक वालों से बोलो, पूछो सवाल। सर पूछो सवाल पूछो।
सबका हो गया, क्या बचा है अब टी टी करते हैं रुको।
सिलसिले को करूंगी, जरूर करूंगी,
माता जी एक सवाल है हमारा।
जो लड़ाई आपके पति लड़ रहे थे उस लड़ाई को आप आगे लड़ेंगी, आप ये कह रहे हैं।
बिल्कुल लड़ूंगी, क्योंकि मुझे न्याय चाहिए, आतंक नहीं चाहिए। आतंक का मतलब है कि फिर आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकती हूँ, अगला कोई और भी हो सकता है। मैं इसलिए चाह रही हूँ कि उसका आतंक खत्म हो, चाहे जैसे भी खत्म हो।
अब आपको अपने परिवार के ऊपर भी चिंता है, कहीं जिस तरह से आपके पति का मर्डर कराया, कहीं आपके ऊपर, आपके घर वालों के ऊपर हमला ना हो।
जी बिल्कुल हो सकता है, इसीलिए तो मैं कह रही हूँ ना कि जड़ से खत्म करना जरूरी है। ये आदमी रहना नहीं चाहिए, चाहे जैसे भी है। न्यायपालिका ने न्याय दिया है, मैं उनके न्याय का सम्मान करती हूँ, और लेकिन मैं इस मुख्यमंत्री जी से निवेदन करूंगी कि इन्हें चाहे जैसे भी हो, इनको कारावास दिया गया है, नहीं मिलते हैं, ये कारावास में भी घटना कर सकते हैं। इस वजह से मैं ये चाहूंगी कि मुख्यमंत्री जी इन्हें खत्म करें, चाहे जो जाए, ये ये नहीं रहना चाहिए, अशरफ अतीक अहमद नहीं रहना चाहिए।
कानपुर भाजपा कानपुर बुंदेलखंड के क्षेत्रीय अध्यक्ष प्रकाश पाल क्षेत्रीय कार्यालय पहुंचे। उनके प्रथम आगमन पर कार्यालय पर सुंदरकांड के पाठ का आयोजन किया गया। इस दौरान कानपुर बुंदेलखंड की दो हज़ार चौबीस के आम चुनाव में सभी सीटें जीतने का लक्ष्य रखा गया। वहीं उन्होंने प्रियंका गांधी पर टिप्पणी करते हुए कहा कि गांधी परिवार खुद को राजा मानते हैं, देश से बड़ा लोकतंत्र से बड़ा मान बैठे हैं। सामान्य परिवार का व्यक्ति पी एम कैसे बन गया, इसलिए कांग्रेस को दिक्कत हो रही है।
पार्टी ने जो नई जिम्मेदारी सौंपी है उसके आज पदभार ग्रहण का और नई अपने पुरानी टीम के साथ जो परिचय बैठक थी उसी क्रम में आज आयोजित है। कोई नई नहीं, पुरानी टीम के साथ ही काम करेंगे। हमारे पहली प्राथमिकता में नगरीय चुनाव है, सहकारिता चुनाव है। ये चुनाव संपन्न होने के बाद फिर जो प्रदेश नेतृत्व बाद में समाजवादी पार्टी के साजिश से चुनाव रुके, उसके कारण से ये चुनाव को समय बढ़ा, लेकिन पार्टी लगातार अपने बूथ स्तर से, सामाजिक स्तर से सभी तैयारियां कर रही थी और भाजपा हमेशा चुनाव के लिए तैयार रहती। कोई चुनाव।
अम्बेडकर नगर में प्री प्राइमरी के अंतर्गत जनपद स्तरीय उत्सव का आयोजन किया गया। बता दें कि लोहिया भवन में डी एम की अध्यक्षता में एजुकेशन को बढ़ावा देने और महिला सुरक्षा को लेकर जागरूकता फैलाने के मकसद से कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें नैनिहाल बच्चे समेत उनके अभिभावक और साथ में आंगनबाड़ी सहायक भी मौजूद रहे। कार्यक्रम में बच्चों ने नाटक कर हो रही महिलाओं के ऊपर अत्याचार और जुल्म को भी दिखाया है।
नई शिक्षा नीति के तहत आज यहाँ पर हमारा आंगन हमारे बच्चे उत्सव कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है कि जो हमारे बहुत ही छोटे बच्चे हैं, जो कि प्री प्राइमरी के बच्चे हैं और कभी सीनियर के जी, लोअर के जी आदि में वो उनको पढ़ने जाना है, जो कि वो कॉन्वेंट स्कूलों में जाते हैं, उसी तरह का माहौल यहाँ पर पैदा करने के उद्देश्य से जो हमारे आंगनबाड़ी केंद्र हैं और जो हमारी बेसिक शिक्षा के जो स्कूल हैं, उन दोनों को स्कूलों में इस प्रकार का माहौल तैयार करना है कि जो बच्चे जब स्कूल आएँ, आंगनबाड़ी केंद्र जाएँ, तो उनको अपने घर की फीलिंग आए, उनको वहाँ पर ऐसा ना लगे कि हम कोई ऐसी जगह आ गए हैं जहाँ पे लोग वो अपने को पूरी तरह से अपरिचित पा रहे हों। तो ऐसा एक माहौल देना है कि वो खेल खेल में बच्चे जो है अपना घर समझते हुए, अपना आंगन समझते हुए, जो उनको एक खेल में सिखाया जाए उसको अच्छी तरह से वो सीखें, समझें। और यहाँ से जब वो आगे के स्कूल में जाएंगे, सेकंड में या थर्ड में, तो उनकी एक बेस है, जो उनकी एक नींव है, वो बहुत ही मजबूत रहेगी और वो पढ़ाई को और अच्छी तरह से समझ सकेंगे, सीख सकेंगे और आगे चलकर उस देश के भविष्य को संवारने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे सकेंगे।
मामला ऊंचाहार कोतवाली क्षेत्र के धरोरा गांव से है, जहां देर रात उस वक्त अफरा तफरी का माहौल हो गया जब निमंत्रण में कुर्सी में बैठने को लेकर दबंगों ने युवक को बेरहमी से पीटना शुरू कर दिया। इसके बाद जब घर मालिक बीच बचाव करने पहुंचा तो दबंगों ने उसको लाठी डंडों से पीटना भी शुरू कर दिया। बता दें कि मारपीट के दौरान तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें परिजनों द्वारा ऊंचाहार सी एच सी में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। जिसके बाद पीड़ित ने ऊंचाहार कोतवाली पहुंचकर तहरीर देते हुए न्याय की गुहार लगाई और दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग की है।
मारपीट हुई है।
किससे मारपीट हुई है?
हमारे घर के मनइन से और चाचा के लड़कन से।
और किससे? चाचा के लड़के से।
हाँ।
काहे लिए, कोई कार्यक्रम था या ऐसे ही?
नौता रहा ना, मेरे रिश्तेदारन का मारत रहे, हम गए नहीं बोलिन तो हम ओका धमकी देती।
अच्छा, कितने लोग घायल हैं?
तीन लोग।
तीन लोग।
हाँ।
कौन है, नाम वाम मालूम है जिसने मारा है?
हाँ, नाम मालूम है।
क्या नाम है?
अमन।
अमन नाम है।
उनके बाप न, के नाम है राजेंद्र।
तो कितने लोग थे मारपीट करने में?
तीन लोग।
खबर हरदोई से है, जहां कोतवाली देहात इलाके में एक कार और ई रिक्शा में जोरदार टक्कर हो गई, जिसमें पांच लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि अन्य पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं मामले की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस एस पी ने घटनास्थल का जायजा लेकर सभी मृतकों के शव को कब्जे में लेकर ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया।
ये लखनऊ रोड पर ट्रामा सेंटर से थोड़ा पहले हरदोई की तरफ वैगन are और ई रिक्शे में टक्कर हो गई है। काफ़ी तेज़ टक्कर थी। इसमें तीन लोग, एक पुरुष, एक महिला, एक बच्चा, वो मौके पर मौके पर ही उनकी डेथ हो गई। कुछ घायल, तीन घायल ट्रामा हॉस्पिटल ले आए गए थे, जहाँ पर एक घायल की मृत्यु हो गई है और चार घायल जिला अस्पताल लाए गए थे, जिसमें अभी भी ज्ञात हुआ है कि एक और व्यक्ति जो वैगन are चला रहा था संभवतः, उसकी डेथ हो गई है। बाकी घायल जो तीन यहाँ पर हैं और दो ट्रामा सेंटर में, वो स्टेबल है, उनकी स्थिति ठीक है, विधिक कार्रवाई की जा रही है।
हमेशा अपने कारनामों की वजह से सुर्खियों में रहने वाली यूपी पुलिस का मानवीय चेहरा सामने आया, जहां ब्लड की कमी से डिलीवरी में हो रही दिक्कत के चलते ट्रैफिक पुलिस के प्रभारी ने अपना खून देकर न सिर्फ महिला की जान बचाई, बल्कि ये भी बताया कि पुलिस लोगों की सुरक्षा में हर पल तैयार है। बता दें, ट्रैफिक पुलिस प्रभारी की इस मानवीय पहल की चारों ओर प्रशंसा हो रही है। खबर सहारनपुर से है, जहां तेज रफ्तार से आ रही अनियंत्रित कार ने सहायक नगर आयुक्त की गाड़ी में जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें दोनों गाड़ियों के परखच्चे उड़ गए। वहीं इस हादसे में होमगार्ड ए ई और समेत चालक भी घायल हो गए हैं। बता दें, हादसे के बाद टक्कर मारने वाली गाड़ी चालक मौके से गाड़ी छोड़कर फरार हो गए। प्रयागराज में पूर्व मंत्री जिला अधिवक्ता संघ वरुण कुमार सिंह ने अतीक अहमद को लेकर prime TV चैनल से खास बातचीत की। वरुण कुमार सिंह ने कहा कि अपराधी को इतनी कड़ी सुरक्षा में नहीं लाना चाहिए। अपराधी को इतना सुरक्षा देने से जनमानस में डर का माहौल बन जाता है। इसके लिए हम आगे चलकर कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे।
बहुत लंबे अरसे इंतजार करने के बाद वो पल आज आ ही गया कि साबरमती आश्रम से, साबरमती जेल से अतीक अहमद को प्रयागराज नैनी लाया गया था। आज वहीं पर ग्यारह बजे पेशी हुई थी और उमेश पाल अपहरण मामले में सत्रह साल के बाद आज एक कोर्ट में अतीक अहमद, अशरफ और उनके सहयोगियों को पेश किया गया था। वहीं पर देखा जाए तो कोर्ट ने जो फैसला दिया है, न्यायपालिका पर अधिवक्ता और अन्य समाज के लोग जो भरोसा था आज उस पर खरा उतरा है। इस बात को लेकर अधिवक्ता ने काफी उत्साहवर्धन है कि जिस प्रकार से उमेश पाल सत्रह साल कड़ी लड़ाई लड़ने के बाद मारा भी गया, लेकिन उसके परिवार को और अधिवक्ता समाज को आज जो न्याय मिला है, इस पर हम बात करने के लिए मंत्री वरुण कुमार सिंह से मैं बात करता हूं। इस बात को लेकर उनकी क्या राय है। वरुण जी, प्राइम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सत्रह साल लड़ाई लड़ने के बाद उमेश पाल इस देश, इस दुनिया में नहीं रहे और अपहरण मामले में अतीक, अशरफ, उनके अन्य सहयोगियों ऊपर मामला था, लेकिन आज तीन लोगों को आजीवन कारावास हुआ, बाकी आठ लोग बरी किया गया। इसकी क्या
सबसे पहले तो न्यायपालिका को हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि हमारे जनपद न्यायालय के एक अधिवक्ता जो अपनी गवाही देकर यहाँ से लौट रहे थे, उनकी एक नृशंस हत्या चौबीस फरवरी दो हज़ार तेईस को किया गया, जिसके राजू पाल पूर्व विधायक दो हज़ार छह में जिनकी मर्डर किया गया था, उसके मुख्य गवाह भी थे और अपने अपहरण कांड का मुकदमा लड़ रहे थे। और निश्चित एक बहादुर अधिवक्ता साथी जो इस मुकदमे को लड़कर, और सबसे पहले तो ये बात है कि आज बयालीस साल के आपराधिक जीवन में पहली बार अतीक अहमद को सजा हुई है, वो भी उम्र कैद की। और निश्चित तौर पे इसमें हमारे शहीद भाई उमेश पाल जी का बहुत बड़ा योगदान है और उन्होंने अपनी मेहनत, अपनी बहादुरी के बल पे इस मुकदमे को यहाँ तक पहुँचाया।
वरुण जी, वरुण जी मेरा एक सवाल ये है, यही अदालत थी, यही प्रशासन थी, यही अधिवक्ता थे। पूर्व की सरकारों में न तो अधिवक्ता मिलते थे केस लड़ने के लिए, न पुलिस गिरफ्तार करती थी और न तो कोई जज इस मामले में हस्तक्षेप करता था। लेकिन ऐसी आज कहाँ से स्थिति पैदा हुई कि योगी जी के सरकार में सारे काम हो रहे हैं और माफियाओं को मिट्टी मिलाने का जो काम उन्होंने किया था और आज सच साबित हो रहा है।
निश्चित तौर पे जो आपने एक बात कहा कि नहीं अधिवक्ता तो मिलते थे, लेकिन जाहिर सी बात है न्यायालय साक्ष्यों पर चलता है। एक इतना भय रहता था कि इस माफिया के खिलाफ कोई गवाही नहीं दे पाता था, जिसके कारण से हमारे न्यायपालिका भी हाथ बंध जाती थी। आज एक जो खौफ का माहौल जो खत्म हुआ है, निश्चित तौर पे आज लोग खुलकर गवाही देने के लिए आ रहे हैं। निश्चित तौर पे ये बात सत्य है कि अगर इस तरह के अपराधियों को इस तरह सजा मिलेगी तो मुझे पूरा विश्वास है कि इस तरह के अपराधी पूरे उत्तर प्रदेश में क्या पूरे भारतवर्ष में भी नहीं पैदा हो पाएंगे। और अधिवक्ता समाज की सदैव बात है कि हम काली कोर्ट की लड़ाई, हमारा अधिवक्ता समाज एकदम परिवार है। अगर हमारे किसी भी अधिवक्ता समाज के ऊपर किसी भी अधिवक्ता साथी के साथ किसी भी उत्पीड़न कार्रवाई की जाती है, हम सब एकजुट एकजुट उसका विरोध करते हैं। और निश्चित तौर पर हर अधिवक्ता के साथ इस जनपद में जितने भी बत्तीस हजार अधिवक्ता रहते हैं, उन सब के साथ हर अधिवक्ता एक दूसरे परिवार के साथ उनके साथ खड़ा मिलेगा।
जैसा कि अभी हमारे साथ में मंत्री अरुण कुमार सिंह जी बातचीत कर उन्होंने बताया कि जयप्रकाश अतीक अहमद को साबरमती से प्रयागराज नहीं लाया गया था, इतनी कड़ी सुरक्षा देने की आवश्यकता नहीं थी, उसको एक होमगार्ड सहारे लाया जा सकता था, लेकिन कहीं न कहीं यह प्रोडक्शन देकर उत्तर प्रदेश सरकार, भारत सरकार भारतीय रुपया, भारतीय मुद्रा को बर्बाद कर रही है। इससे अपराधियों का हौसला बढ़ता है। आखिरकार बहुत लंबे अरसे इंतजार करने के बाद वो पल आज आ ही गया कि साबरमती आश्रम।
सुल्तानपुर में आज सड़क हादसे में दो युवकों की दर्दनाक मौत हो गई, वहीं एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। तो वहीं घायल युवक को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है और मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है।
वो है कि ये दुखद घटना है। हमारे सरकार की तरफ से जो इनको सहायता मिल सकती है हम लोग अविलंब उसको देने की कोशिश करेंगे। पीड़ित परिवार से हमारी पूरी संवेदना है। हमारा परिवार, राजस्व परिवार और पुलिस प्रशासन सब इनके साथ हैं और इनकी जितनी भी मदद हो सकती है हम लोग करेंगे। पुलिस आ गई है और पोस्टमार्टम के लिए ले जा रही है। आगे भी हम लोग इनके साथ हैं, पूरी पब्लिक के साथ हैं, लेकिन पब्लिक से भी मेरी अपेक्षा है।
मैडम, कितने की मौत हुई है और कितने घायल हैं?
दो लोगों की मौत हो गई है और एक आदमी घायल है जो जिला अस्पताल उनको भेजा गया है।
गोंडा में जिला पंचायत सभागार में बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें प्रभारी मंत्री अनिल राजभर मुख्य अतिथि के रूप में पहुंचे। तो वहीं जिला योजना की बैठक में जनप्रतिनिधि मौजूद रहे। जिले में चार सौ इक्यावन करोड़ की परियोजना को प्रभारी मंत्री अनिल राजभर ने अनुमोदन किया। वहीं मंत्री ने मीडिया के सवालों पर जवाब देते हुए कहा कि राहुल गांधी को बंगला नैतिकता के आधार पर छोड़ देना चाहिए था। राहुल गांधी का कंफ्यूजन कांग्रेस पार्टी की बंगाल की खाड़ी में डुबोकर रहेगा। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कोई सबक नहीं ले रहे और राहुल के लिए सत्याग्रह कर रहे हैं।
ये बंगला माननीय सदस्य गणों के लिए है। वो आप सिर्फ गांधी परिवार में पैदा हो गए इसलिए खास नहीं है। जो माननीय सांसद हैं उनको रहने के लिए वो आवास बनाया गया है। हम लोग तो बड़ा उम्मीद किए थे कि नैतिकता के आधार पर वहाँ की जो आवास की कमेटी है उसको कहना नहीं पड़ेगा, आप खुद आवास खाली कर देंगे। तो आप नैतिकता दिखाने के बजाय आप राजनीति करने लगे। वो माननीय जो सदस्य हैं उनको रहने के लिए आवास बनाया गया है, उसमें पूर्व सदस्यों को रहने का कोई प्राविधान नहीं है, वो कैसे रह लेंगे?
तो छत देंगे?
देखिए, राहुल गांधी का कंफ्यूजन कांग्रेस पार्टी को बंगाल की खाड़ी में डुबा कर रहेगा।
खबर शाहजहांपुर से, जहां समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की स्वीकृति से समाजवादी पार्टी का लगातार तीसरी बार तनवीर खान को शाहजहांपुर का जिलाध्यक्ष मनोनीत किया गया। नगर पालिका परिषद शाहजहांपुर के पूर्व चेयरमैन तनवीर खान को जिलाध्यक्ष मनोनीत किए जाने पर पार्टी के नेताओं व कार्यकर्ताओं ने मंगलवार को उनके आवास विकास कॉलोनी स्थित आवास पर पहुंचकर बुके देकर पगड़ी फूलमाला पहनाकर स्वागत कर बधाइयां दी हैं।
कानपुर में लाजपत भवन में खटीक विकास समिति के रजत जयंती समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और शिवपाल सिंह यादव ने हिस्सा लिया। इस समारोह में अखिलेश यादव ने खटीक समाज को संविधान की शपथ दिलाई, साथ ही कहा कि हम संकल्प लेते हैं कि अगर संविधान को बदला गया तो यह ठीक नहीं होगा, ऐसी ताकतों से अपने संविधान को बचा कर रखेंगे। इसी तरह से शिवपाल सिंह यादव ने कहा कि संविधान आज खतरे में है, इसकी रक्षा करना देश के हर एक नैतिक का कर्तव्य है। अगर संविधान नहीं बचेगा तो देश भी नहीं बचेगा, हम और आप सुरक्षित भी नहीं रहेंगे। चंदौली में मुख्यमंत्री जी की महत्वाकांक्षी योजना दिव्यांगजन सशक्तिकरण के अंतर्गत विकलांगों को ट्राईसाइकिल वितरण किया गया। इसमें मुख्य रूप से चकिया विधानसभा के विधायक कैलाश खरवार और पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष छत्रबली सिंह मौजूद रहे। विकासखंड मुख्यालय पर विकासखंड के सभी कर्मचारियों के साथ साथ खंड विकास अधिकारी, ब्लॉक प्रमुख तथा जिला पंचायत अध्यक्ष दिनेश शर्मा भी मौजूद रहे। इस मौके पर विधायक कैलाश खरवार ने कहा कि हर गरीब और हर दिव्यांगजनों के लिए हमारी सरकार काम कर रही है।
सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर रात तक बस हम काम करेंगे। शायद यही कारण है कि आज विकास पुरुष के नाम से चंदौली जनपद में माननीय छत्रबली सिंह को जानने लगे हैं लोग। क्यों? क्योंकि मैं अतिशयोक्त नहीं बोल रहा हूं। इनके कार्यों को लेकर प्रधानमंत्री जी इनको पुरस्कृत कर चुके हैं। उसके बाद उत्तर प्रदेश के सर्वश्रेष्ठ मुख्यमंत्रियों में एक माननीय योगीनाथ जी भी इनको पुरस्कृत कर चुके हैं जिला पंचायत में। आज हमारे साथ माननीय छत्रबली सिंह जी हैं और दिव्यांगजन का मुख्यमंत्री की महत्वाकांक्षी जो एक योजना है दिव्यांग जनों को ट्राई साइकिल वितरण करने के लिए, आज हम चंदौली जनपद के साहबगंज विकास खंड मुख्यालय पर हैं, जहां पर विधायक जी और माननीय छत्रबली सिंह जी ट्राई साइकिल का वितरण कर रहे हैं। ऐसे अवसर पर हम आपको सुनाते हैं कि ये क्या कहते हैं, आइए दिखाते हैं एक बार। सर, आज आज ऐसे अवसर पर रहे हैं, इस अवसर पर सर क्या कहेंगे?
आज आज माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा चलाई जा रही योजना दिव्यांगों को ट्राई साइकिल वितरण कार्यक्रम था यहाँ यहाँ पे, जिसमें हमारे लोकप्रिय विधायक माननीय कैलाश आचार्य जी भी यहाँ पे आए हुए थे। और यहाँ पे इस विकास खंड में जो सूची थी दिव्यांगों की, लगभग साठ लोगों की सूची थी, मगर यहाँ पे सरकार द्वारा लगभग सौ साइकिल ट्राई साइकिल यहाँ उपलब्ध कराया गया कि नहीं, साठ के अलावा अन्य जो भी दिव्यांग यहाँ पे हों उनको भी उपलब्ध कराया जाता है। जो आज आज साठ पैंसठ लोग का आज वितरण हुआ है, शेष चालीस लोग का अगले सोमवार को जो लोग अभी भटक के आ रहे हैं, जो जिन्हें लेट पता चल रहा है, उन दिव्यांगों को दिव्यांगों को साइकिल अगले सोमवार को वितरण किया जाएगा।
सर, आप अपने दर्शकों को बता चुके हैं कि आप काम बहुत ज्यादा करते हैं, इसलिए विकास पुरुष के नाम भी जानने लगे हैं लोग आपको। आप ये सबसे बड़ा चर्चा ये चंदौली में हो रही कि आप इतना काम करते हैं कि आपके साथ चलने वाले लोग थक जा रहे हैं शाम तक होते होते।
क्योंकि देखिए, हम लोग मेहनत करते हैं, मगर हमारे देश के रक्षा मंत्री जी और चंदौली जनपद के सांसद जी, ये दोनों लोग विकास कार्य में दिन रात लगे रहते हैं। उन दोनों लोग का हमेशा सहयोग रहता है, आशीर्वाद रहता है। जहाँ भी जनहित की जो जो भी काम रहेंगे हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। आप देख रहे होंगे कल हमारे इसी विकास खंड के प्रधान जी थे, मैं हमने उसमें बस इतना गति दे दिया है कि नहीं आप जितना अच्छा उतना काम करिए, कोई रोक नहीं है
सर, विकास कार्य आप बहुत तेजी से करते हैं, इसकी चर्चा भी मैंने बता लिया है, जन चर्चा भी है। हम चाहते हैं ये चर्चा ये भी दूसरी उभर के आती है कि इतना काम कर रहे हैं, क्या बी जे पी के हाई कमान से कोई इशारा भी आपको आगे भविष्य में है?
ना। इस शौक है काम करने का और अच्छा लगता है, गरीबों की सेवा करके अच्छा लगता है। कोई मतलब पार्टी का है तो निर्देश सबके लिए, हर जनप्रतिनिधि के निर्देश रहता है कि सेवा करें, परिश्रम करें, अपने क्षेत्र में जाएं, लोगों के बीच में जाएं। बाकी कौन कितना मेहनत कर रहा है उनके ऊपर है, मगर हम लोग ईमानदारी से काम करते हैं, ईमानदारी से मेहनत करते हैं और ईमानदारी से मेहनत का ही नतीजा है कि साहबगंज विकास करने विकास दिखाई देता है।
सर, हमारे चैनल के माध्यम से कोई संदेश देना चाहते हो दो हज़ार चौबीस की रणनीति को लेकर तो बताइए।
बस यही हमारे हमारे सब लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े और भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, माननीय योगी जी की सरकार है, माननीय मोदी सरकार है, आप लोग जुड़े। ये सरकार हर गरीब के, हर समुदाय के लोग के विकास के लिए काम कर रही है, बिना जात पात की भेद भावना से काम कर रही है। आप देख रहे होंगे अगर दिव्यांगों को ट्राईसाइकिल मिला तो यह नहीं कि कोई मुस्लिम भाई को छांट दिया गया, कोई यादव तुमको छांट दिया गया, ऐसा नहीं है। सारे समाज को बिना भेदभाव के जो पत्ता श्रेणी में आया है सारे लोग चाहे आवास देखिए, अभी इसके पहले आज तक कोई नहीं किया।
चंदौली में मुख्यमंत्री जी की महत्वाकांक्षी योजना दिव्यांगजन शक्ति सशक्तिकरण के अंतर्गत विकलांगों को ट्राई साइकिल वितरण किया गया। इसमें मुख्य रूप से चकिया विधानसभा के विधायक कैलाश खरवार मौजूद रहे। और बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सहारनपुर के दिल्ली रोड स्थित यूनिटेक फैक्ट्री के पास जल्द होने जा रहा है नवनिर्मित में सन सिटी वाटर पार्क का उद्घाटन किया गया, जिसकी जानकारी सन सिटी वाटर पार्क के निदेशक दलबीर सिंह देशवाल ने प्रेस वार्ता कर दी। बता दें, वाटर पार्क में आने वाले लोगों को काफी सुविधा देखने को मिलेगी। तो वहीं सन सिटी वाटर पार्क में फैमिली स्लाइडर से लेकर वेब पुल की व्यवस्था भी की गई है।
के ऊपर यूनिटेक कंपनी के सामने बच्चों का एक फन वाटर पार्क खोला गया, जिसके अंदर आके बच्चे मनोरंजन कर सकते हैं, सुबह से लेकर शाम तक पिकनिक कर सकते हैं, बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी फंक्शन आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं वाटर पार्क की थीम के ऊपर। और ये जो वाटर पार्क है रोजाना सवेरे दस बजे से लेकर शाम को छः बजे तक बच्चों के लिए ओपन रहेगा, फैमिली परिवारों के लिए ओपन रहेगा। और मेरी यही उम्मीद है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा एक अच्छे मनोरंजन का, स्वस्थ मनोरंजन का यहाँ पे लाभ उठाएं। और अब योगी सरकार की काफ़ी उपलब्धियों के बाद अब यूपी के अंदर आप सब सेफ हैं और अच्छे अच्छे आके यहाँ पे अपने पार्क बनाइए, लोगों के लिए रोजगार उत्पन्न कीजिए, ऐसी हमारी सोच है।
औरैया सदर कोतवाली क्षेत्र के हाईवे रोड इंडियन ऑयल चौकी के पास ऑटो अनियंत्रित होकर पलट गई। बता दें हादसे में ऑटो सवार सात लोग घायल हो गए। वहीं मामले की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने युवक की हालत नाजुक देखते हुए उसे सैफई रेफर कर दिया।
सवारी कहाँ से कहाँ ले जा रही थी?
ये तो सर जी हम मिट्टी में गए थे, वो उधर से हम आ रहे थे, ये तो इधर ये कोल्ड स्टोर।
कोल्ड स्टोर से कहाँ के लिए ले जा रहे थे?
अब ये कानपुर से बोल रहे थे तो हमने कहा चलो उधर ही उतरो।
फिर क्या हुआ रास्ते में?
रास्ते में सर जी ऐसा हुआ कि हम अपनी साइड पे आ रहे थे और उधर से पीछे से ट्रक आ रहा था और एकदम की ट्रैक्टर एकदम की उधर से निकला तो मैंने खूब ब्रेक लगाए, मगर रोड पे हाईवे पे फोर व्हीलर खड़ी थी, उसी में एकदम की मैंने जैसे काटी तो मैंने कहा इधर से हम निकाल लेंगे, तो आगे बिल्कुल खड़ी थी फोर व्हीलर, उसी में लग गई।
हम्म। कितने लोग घायल हुए? कितनी सवारी थी?
सवारी सात लोग थे सर।
हमारे पास कुल सात पेशेंट लाए गए अभी इमरजेंसी में।
जी।
उनमें से एक राजेश यादव नाम के पेशेंट के सर में कुछ ज़्यादा चोट लगी हुई थी। उनका इलाज करने के बाद, प्राथमिक उपचार के बाद मैंने सैफई रेफर किया है हेड इंजरी रूल आउट करने के लिए, और बाकी को माइनर इंजरीज थी, उनको यहीं पर इलाज करके यहीं रोका हुआ है। दवा लिख दी, कुछ को दवा लिख के घर भेज दिया है और कुछ को अभी रखा हुआ है तो इसके बाद।
अच्छा, तो कितने लोग जा रहे थे आपके साथ में?
सात आदमी जा रहे थे,
ए, किस पे सवार होकर जा रही थी आप?
ये टेम्पू पर जा रहे थे।
हाँ, क्या बातचीत हुई टेम्पू वाले से?
तो टेम्पू वाला का हम सोचे बड़ा बस से जाएंगे, टेम्पू वाला फिर ज़बरदस्ती करने लगा, फिर वो दो चार आदमी घुस गया था, हम भी उसी में घुस गए।
हाँ। फिर कहाँ पर हादसा हुआ आपके साथ में?
ये सामने आगे है ना, यहाँ पर कौन मोड़ है, गाड़ी लगल था वहीं पर बस ब्रेक नहीं।
ए, ए, किस किस चीज़ से टक्कर हुई क्या?
हमको वो भी नहीं मालूम है सर।
हाँ, तो आप कितने लोग घायल हैं सब?
हाँ, हम सात आदमी घायल हैं, तो दो आदमी ज़्यादा चोट लगा।
अच्छा, ए, सभी लोग बिहार के रहने वाले हैं।
हाँ, सब बिहार के रहने वाले, बेगूसराय जिला है।
बिहार का कौन सा गांव है? बेगूसराय जिला।
संभल में असमोली धामपुर बायो ऑर्गेनिक लिमिटेड में किसानों को गन्ना पर्ची मिलने से असुविधा हो रही थी, जिसके चलते भारतीय किसान यूनियन के जिला उपाध्यक्ष रामवीर त्यागी के नेतृत्व में मिल के गेट पर बैठकर धरना दिया। धरने के शुरू में ही मिल अधिकारियों और किसानों की नोकझोंक भी हुई, जिसके बाद जी एम ने आकर लोगों की समस्याएं सुनी और किसानों को समझा बुझाकर मिल के गेट से अंदर ले गए। औरैया में वैश्य समाज के एक कार्यक्रम में पहुंचे राज्य मंत्री विकास गुप्ता का एक बड़ा बयान सामने आया है, जहां कोर्ट ने अतीक अहमद को दोषी करार देने की बात की है। वहीं माफिया अतीक अहमद हो या कोई भी अन्य माफिया हो, इन सभी माफियाओं को कानून के दायरे में आना पड़ेगा और कानून में रहकर काम करना पड़ेगा। और साथ ही कहा कि मुझे उम्मीद है कि अतीक अहमद को न्यायालय कड़ी से कड़ी सजा सुनाएगा ही। वहीं राहुल गांधी के प्रकरण पर राज्य मंत्री ने कहा कि कोर्ट ने माफी मांगने का समय दिया, लेकिन राहुल ने माफी नहीं मांगी।
यहाँ पर एक वैश्य मिलन समारोह और सामूहिक विवाह का कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें मुझे यहाँ पर आमंत्रित किया गया है यहाँ के सभी वैश्य समाज के द्वारा।
समाज की एकता होनी चाहिए और समाज की एकता होती है तभी इस तरीके के कार्यक्रम का आयोजन होता है। और इस कार्यक्रम के आयोजन का मकसद समाज में एक रहें हम सब लोग। वैश्य समाज शुरू से ही सभी समाजों का मार्गदर्शन रहा है। समाज में कैसे काम किया जाता है और समाज की कैसे सेवा की जाती है, उसका एक प्रतीक हमारा वैश्य समाज है। और विशेष रूप से औरैया का वैश्य समाज और आज के जो आयोजक हैं रमन पोरवाल जी, श्रीकांत जी, हमारे विजेंद्र जी, मनोज जी, सभी लोगों ने विशेष रूप से, अनूप जी, सभी लोगों ने विशेष रूप से बड़ा अच्छा सुंदर कार्यक्रम किया है। औरैया मेरा दूसरी दफ़े आना हुआ है और बड़ा अच्छा लग रहा है आप सब लोगों के बीच में इतना अच्छा सुंदर समाज के सभी युवा शक्ति ने और समाज के सभी बड़े लोगों ने, बुजुर्गों ने आदरणीय विजेंद्र गुप्ता जी के नेतृत्व में स्वागत किया है। मैं उसका बहुत आभारी हूँ।
बुलंदशहर में बेटी ने ही माता पिता के कत्ल की खौफनाक कहानी लिखी, तो वहीं नाबालिग बेटी ही माता पिता की हत्यारी निकली। जानकारी के मुताबिक बेटी दूध में नशे की गोली मिलाकर मां बाप को बेहोश किया था, तो वहीं बेहोशी की हालत में नाबालिग बेटी ने सिर में कुल्हाड़ी से मारकर मां बाप का कत्ल कर दिया। शिकारपुर कोतवाली क्षेत्र के शिकारपुर नगर क्षेत्र के लाल दरवाजा क्षेत्र का है पूरा मामला।
थाना शिकारपुर में सूचना मिली थी कि एक दंपत्ति अपने घर के बाहर जो मचान है उस पर सो रहे थे और वहां पे मृत पाए गए हैं। इस संबंध में घटना के अनावरण के लिए सी ओ शिकारपुर के नेतृत्व में एक टीम गठित की गई थी, जिसके क्रम में आज इनकी टीम द्वारा इस घटना का सफल अनावरण किया गया है। इसमें ये बात प्रकाश में आई है कि जो दंपत्ति थे उनकी जो सबसे बड़ी लड़की थी, जिसकी उम्र लगभग पंद्रह सोलह वर्ष के करीब है, उसके द्वारा ही इन दोनों की हत्या कर दी गई। जब इससे पूछताछ की गई तो ये बताया गया कि इससे इसके अन्य लड़कों से बात जो होती थी उसको लेकर इसके माता पिता नाखुश रहते थे और इसकी कई बार मार पिटाई करते थे, जिससे ये काफ़ी दिनों से क्षुब्ध थी। इससे पूर्व भी इसने एक बार प्लानिंग करी थी, हालांकि उस समय ये सक्सेसफुल नहीं रही थी।
खबर फरीदाबाद से है, जहां बल्लभगढ़ स्थित विष्णु कॉलोनी में आज सी एम फ्लाइंग और खाद्य एवं आपूर्ति विभाग ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए सरकारी राशन की कालाबाजारी करने वाले डिपो पर बड़ी कार्रवाई की है। बता दें कि कार्रवाई के दौरान आरोपी राशन डिपो होल्डर के पास से एक सौ चौबीस कट्टे गेहूं, अंठानवे कट्टे चीनी कम पाई गई, तो वहीं आरोपी के पास से एक सौ दस कट्टा बाजरा अधिक पाया गया। इस संबंध में गिरीश मिश्रा, निरीक्षक खाद्य एवं आपूर्ति विभाग फरीदाबाद की शिकायत पर स्थानीय पुलिस थाना आदर्श नगर जिला फरीदाबाद में आपराधिक अभियुक्त को अंकित कराया गया, लेकिन आरोपी के मौके पर उपस्थित न होने पर इस मामले में कोई गिरफ्तारी नहीं हो पाई।
मुख्यमंत्री उड़नदस्ता फरीदाबाद की टीम के द्वारा एक गुप्त सूचना के आधार पर बल्लभगढ़ स्थित विष्णु कॉलोनी में एक राशन डिपो पे स्थानीय जो विभाग और पुलिस, खाद्य आपूर्ति विभाग और पुलिस के साथ जब रेड की गई तो वहाँ पे जो डिपो होल्डर है उसके स्टॉक में एक सौ चौबीस कट्टे गेहूं के कम मिले स्टॉक के मुताबिक, और लगभग एक क्विंटल अट्ठानवे किलो चीनी कम मिली है वहाँ पे, और एक सौ दस कट्टे जो बाजरे के वो फालतू मिले हैं।
प्रदेश में हुए विद्युत विभाग के कर्मचारियों की हड़ताल के दौरान शासन की तरफ से हुई कार्रवाई को लेकर एक मध्यस्थता हुई थी, जिसमें यह तय हुआ था कि जो भी कर्मचारियों पर कार्रवाई हुई है उसे वापस लिया जाएगा, मगर अब तक कोई कार्रवाई वापस नहीं ली गई, जिसको लेकर विद्युत विभाग कर्मचारी संघ के पदाधिकारी कार्रवाई को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। वहीं राज्य कर्मचारी और शिक्षक भी बिजली विभाग के कर्मचारियों के समर्थन में आ गए हैं। साथ ही उनका कहना है कि बिजली विभाग के कर्मचारी पर हुई कार्रवाई वापस हो और हम उनके साथ, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम एक बड़ा आंदोलन धरना करेंगे। साथ ही इसी मुद्दे पर राज्य कर्मचारी संघ के अध्यक्ष सुभाष चंद्र श्रीवास्तव से खास बातचीत की गई, क्या कुछ उन्होंने कहा, चलिए सुनते हैं।
राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद के कर्मचारी नगर निगम के सामने धरना दे रहे हैं। हम नगर निगम के सामने मौजूद हैं और हम इनसे जानेंगे कि किस बात को लेकर ये धरने पे आए हैं। क्या नाम है आपका?
सतीश पांडे।
जी, किस बात को लेकर नगर निगम के सामने धरने पे आए हैं आप, क्या मामला है?
देखिए, अभी बिजली कर्मचारियों की जो हड़ताल बहत्तर घंटे की हुई थी और वो हड़ताल भी जबरिया सरकार के द्वारा कर्मचारियों पर थोपी गई थी, क्योंकि तीन दिसंबर दो हज़ार बाईस को उत्तर प्रदेश की सरकार के ऊर्जा मंत्री जी ने एक समझौता किया था जिसमें उनकी समस्याओं पर विचार किया जाना था। उन समस्याओं पर विचार जब लंबे समय तक नहीं किया गया, लिखा पढ़ी अनुनय विनय के बाद, तो मजबूरी में बहत्तर घंटे की हड़ताल बिजली कर्मचारियों को करनी पड़ी। उसमें फिर से एक बार मंत्री जी ने हस्तक्षेप किया और ये आश्वस्त किया कि तीन दिसंबर का जो समझौता है उसे हम लागू करेंगे और इस दौरान हड़ताल के दौरान जो भी उत्पीड़नात्मक कार्यवाहियाँ हुई हैं उनको भी हम वापस लेंगे। दुर्भाग्य का विषय है कि इस सरकार के एक जिम्मेदार के मंत्री के द्वारा आश्वासन दिया जाता है और उसके बाद फिर मुकर जाया जाता है। ये बड़े दुर्भाग्य का विषय है। तो अब बिजली कर्मचारियों को न्याय दिलाने के लिए, बिजली कर्मचारियों के समर्थन में ये उत्तर प्रदेश के जितने भी राज्य कर्मचारी, निगम कर्मचारी, निकाय कर्मचारी, विश्वविद्यालय कर्मचारी, हमारे रोडवेज के कर्मचारी, जितने भी सारे साथी हैं, उन सब लोगों ने यह निर्णय लिया है कि हम बिजली कर्मचारियों के संघर्ष में उनकी अगुवाई करेंगे और बिजली कर्मचारियों को न्याय दिलाने का काम करेंगे।
अभी आप यहाँ पर धरना दे रहे हैं, कोई आपसे मिलने आया?
नहीं, यहाँ धरने का कार्यक्रम नहीं है। हम लोग यहाँ पर नगर निगम मुख्यालय में सारे के सारे लोग इकट्ठा हो रहे हैं अलग अलग विभागों से आकर के।
आगे क्या रणनीति, आगे की क्या रणनीति है?
आज हमारा ये कार्यक्रम केवल लखनऊ भर में नहीं है। चौबीस तारीख को हमने लखनऊ भर में प्रदर्शन किया था।
आज का हमारा कार्यक्रम पूरे उत्तर प्रदेश के सारे के सारे जनपदों में इसी प्रकार से ये कार्यक्रम हो रहा है। और अगर सरकार हमारी बात तब भी नहीं सुन रही है और सरकार चाहती है कि प्रदेश में कर्मचारी समाज का एक बड़ा आंदोलन तैयार हो, तो इसके लिए भी हम तैयार हैं और हम अगली रणनीति अपना बैठक करके हम घोषणा करेंगे शीघ्र ही।
जी, और सरकार से कोई मैसेज देना चाहेंगे सरकार से कोई अनुरोध?
मैं अरे सरकार से तो सरकार ही को तो हमारी बात सुननी है, हम अपनी पीड़ा किससे कहेंगे? हम उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन कर रहे हैं कि आपकी सरकार के ही एक सम्मानित और डिजर्विंग मंत्री के द्वारा इस तरह का समझौता किया गया है, जिसका पालन नहीं करने की वजह से हड़ताल करनी पड़ी और फिर से हड़ताल समाप्त करा करके जो समझौता किया कि उत्पीड़नात्मक कार्यवाही, तो अब आवश्यकता आ गई है कि इसमें माननीय मुख्यमंत्री जी अपने स्तर से उत्पीड़नात्मक कार्यवाहियाँ समाप्त करने के निर्देश जारी करें।
तो हमारे साथ राज्य कर्मचारी मौजूद थे जो पूर्व में जो बिजली कर्मचारियों के ऊपर जो कार्रवाई हो रही है उसको लेकर आज ये लोग इकट्ठा हो रहे हैं और साथ ही साथ इन्होंने ये भी कहा है कि अगर सरकार हमारी बात नहीं मानती है तो आने वाले समय में एक बहुत बड़ा आंदोलन करेंगे। कैमरामैन विमल के साथ रेहान वारसी, prime TV, लखनऊ।
आज के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.